अपनी नियम निष्ठा ही अपनी रक्षा करती है साधना के द्वारा हमारी जो आध्यात्मिक संपदा जमा होती है वह बिखर न जाए और साधना में उत्तर-उत्तर उन्नती होती रहे इसके लिए पूज वापूजी अपने साधकों को बार-बार सावधान करते हैं पूज श्री के सत्संग अमरित में आता है कि यह मनुष्य जीवन 84 लाख योनियों का अंतिम जन्म भी हो सकता है हर्थात इसमें आप मुक्तात्मा भी हो सकते हैं और 84 लाख योनियों में ले जाने वाला कर्म बंधन भी बना सकते हैं इसलिए बड़ी सावधानी से इस जन्म को समारना चाहिए अपना नियम कभी नहीं छोड़ना चाहिए द्रडवरती होना चाहिए कि इतनी माला करनी है तो करनी ही है प्राणायाम करने हैं तो करने हैं नियम पुरा होने के बाद में ही नाश्ता या भोजन करूंगा जरा जरा बात में नियम छोड़ दिया जरा जरा बात में भजन छोड़ दिया नहीं बोले महमान आ गए थे महमान आ गए तो नियम पुरा करो न क्या है इसमें महमान आते हैं तो आपने खाना नहीं छोड़ा नीद नहीं छोड़ी स्नान नहीं छोड़ा तो जब ही क्यों छोड़ दियो क्या करें महमान आये हैं तो नियम छोड़ दिया तो तुमको तो भगवान से ही इलर्जी है कुछ भी हो अपना नियम करें कोई सोचते हैं कि महमान नए हैं, उनको बुरा न लगे, उनको तकलीफ न हो अरे भगवान की नाते उनकी सेवा करें लेकिन अपने साधन भजन का गला क्यों घोटना अपनी नियम निष्ठा अपनी रक्षा करती है सब छूट जाए, लेकिन नियम निष्ठा नहीं छोटे गुरु मंतर का जब गुरु गीता का पाठ नहीं छूटता है, तो व्यक्ति बच जाएगा किन्तु ये छूट गए, तो फिर उलज गया कल्यूग में गुरु गीता बड़ी रक्षक है भगवान शिव जी कहते हैं, गुरु मंतरो मुखे यस्य, तस्य सिध्यन्ति नान्यता गुरु लाभात सर्व लाभो, गुरु हिनस्तु बालिश है जिसने गुरु मंतर छोड़ा, गुरु की आग्या को छोड़ा वह बालिश है मुर्क है, अनात है उसे कभी भी विकार, को संसकार, पाप कर्म जपेट लेंगे काहून कोव सुख दुख कर दाता निजकृत कर्म भोग सबुभाता समय बीता जा रहा है, काल दगा दे रहा है बीता हुआ आयुश वापस नहीं मिलेगा लेकिन यह नियम निष्ठा है, तो काल दगा नहीं देगा बीता हुआ समय हमको उन्नत करता जाएगा अगर नियम छोड़ दिया, साधन भजन छोड़ दिया तो बीता हुआ समय हमको 84 के चक्र में फैक देगा इसलिए साधना में सातत्य चाहिए अगर दियम निया